अगर आप भी एक जैसा नाश्ता खाकर बोर हो चुके हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आपको ये बहुत पसंद आएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है, साथ ही टेस्टी है, कम वक्त में बनता है, कम तेल में बनता है। इसे आप बच्चों की टिफ़िन में दे सकते हैं, शाम को चाय के साथ ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी है और रेसिपी को अंत तक ज़रूर देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और अगर ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो hello friends, welcome to Sofikas kitchen. इस नाश्ते को बनाने के लिए हम लेंगे एक टुकड़ा कद्दू। कद्दू एक बहुत ही हेल्दी सब्जी होता है, इसे अपनी डाइट में ज़रूर से शामिल करनी चाहिए। और जिन लोगों को कद्दू खाना पसंद नहीं है उन्हें आप इस तरह से बना के खिला सकते हैं, उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आपने ये रेसिपी कद्दू से बनाया है। तो हम कद्दू के छिलके निकाल लेंगे और इसे हम अच्छे से धो के इसकी हम टुकड़े करेंगे। तो टुकड़े आप जैसे चाहे कर सकते हैं क्योंकि हमें इसे बॉईल करनी है और ये हमने इसके टुकड़े कर ली है। तो अब इसे हम थोड़े से पानी के साथ बॉईल करेंगे। कद्दू बहुत जल्दी बॉईल हो जाते हैं। अगर आप कुकर में बनाएंगे तो एक सीटी में ही ये बहुत अच्छे से बॉईल हो जाएंगे। तो हम इसे बॉईल करने के लिए रख देते हैं। ये देखिए कद्दू हमारा बढ़िया से बॉईल हो चुका है। तो अब हम इन्हें इस तरह से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो हाथों से भी इसे मैश कर सकते हैं। तो इसे हमने इस तरह से तैयार कर लिया है। तो अब एक बड़ा सा बाउल लेंगे, उसे हम ये सारी पेस्ट उसमें हम डाल देंगे और इसमें हम ऐड करेंगे आधे कटोरी सूजी। तो एक कटोरी कद्दू में आपको आधे कटोरी सूजी डालनी है। एक कटोरी आप इसमें सेट कर लीजिए और आधे कटोरी से थोड़ा सा कम हमने इसमें बेसन ऐड किया है। अब इन सभी चीज़ों को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है और इस मिश्रण को हम ढक के रख देंगे करीब 10 मिनट के लिए ताकि सूजी जो है वो हमारा अच्छे से फूल जाए। और ये देखिए 10 मिनट हो चुका है, सूजी अच्छे से फूल चुके हैं क्योंकि ये जो पेस्ट है ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। कद्दू में जो भी पानी था वो सारा सूजी ने सोख कर लिया है, तो ये अभी काफ़ी गाढ़ा है। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी आपको इसमें ऐड नहीं करनी है। ये जो पेस्ट है इसे गाढ़ा ही रहने देना है, बस इससे थोड़ा सा और पतला होनी चाहिए। तो पानी हिसाब से डालिएगा। और ये देखिए इस तरह का आपका बैटर होनी चाहिए। जिस तरह केक की बैटर होते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा ठीक आपका बैटर होनी चाहिए। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कटी हुई शिमला मिर्च और ये थोड़ा सा प्याज। तो सब्जियां जो है वो आप अपनी पसंद अनुसार डाल सकते हैं। आप इसमें गाजर, बीन्स, केबेज कुछ भी डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। आधे छोटे चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधे छोटे चम्मच चाट मसाला और थोड़ी सी अजवाइन को हमने हाथों से क्रश करते हुए डाला है। साथ ही एक नींबू का रस हमने इसमें ऐड किया है। अब सभी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी मीठा सोडा। आधे छोटे चम्मच से थोड़ा सा कम हम इसमें मीठा सोडा ऐड करेंगे। आप चाहे तो इनो सॉल्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इनो डाल रहे हैं तो आधे छोटे चम्मच आपको इसमें इनो ऐड करनी है।
अब हम इन्हें बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि हमने इसमें मीठा सोडा डाला है तो सभी चीज़ों में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो ये अभी तैयार है। तो ये मेरे पास एक टिफ़िन है, आप इसकी जगह कोई केक टिन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो टिफ़िन को मैंने ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है और अब ये सारी मिक्सर हम इस टिफ़िन में डाल देंगे। चम्मच से हम इसे अच्छे से इस तरह से फैला देंगे, सभी तरफ से बराबर कर देंगे और अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो स्टीम करने के लिए हमने ये एक कढ़ाई में पानी डाल के पहले से ही रख दिया था और पानी ये देखिए गर्म हो रहा है। तो एक इस तरह का स्टैंड या आपके पास अगर नहीं है तो कोई प्लेट भी आप नीचे डाल के इसके ऊपर हम इस तरह टिफ़िन को बैठा देंगे और ढक के हम इसे करीब 20 मिनट तक स्टीम होने देंगे। आंच को मीडियम रखेंगे और जब तक ये स्टीम होता है हम एक स्लरी तैयार करेंगे। थोड़े से बेसन में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, साथ ही ये थोड़ा सा करी पत्ता, इसे हमने बहुत ही बारीक काट के डाल दिया है इसमें। अब इसमें पानी डालेंगे और इसका एक पतला सा घोल तैयार करेंगे। तो इस तरह से मिक्स करते हुए हमें इसका पतला सा घोल तैयार कर लेनी है।
इसमें अभी भी थोड़ी सी गुठलियाँ है तो हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये बराबर हो जाएंगे। और ये देखिए 20 मिनट हो चुका है और ये जो हमारा बैटर है ये काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है।
आप चाहे तो इसमें एक टूथपिक डाल के भी चेक कर सकते हैं। तो ये अभी थोड़ा सा ठंडा हो गया है और ये देखिए हाथों में कुछ नहीं लग रहा है, मतलब ये बहुत अच्छे से पक चुका है। अब एक चाकू की सहायता से इस तरह से हम इसे किनारों को थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे। अब एक प्लेट डाल के हम इसे निकाल लेंगे। हल्का सा नीचे से टैप करेंगे तो ये बहुत आसानी से निकल जाता है। और ये देखिए कितना बढ़िया बनके ये तैयार हुआ है, काफ़ी स्पॉन्जी है। और अगर आप हेल्दी खाना पसंद करते हैं तो आप इसको इसी तरह से ही कट करके खा सकते हैं, ये ऐसे ही काफ़ी हेल्दी है। तो अब इसकी हम कट लगाएंगे। आप जैसे चाहे इसकी कट कर सकते हैं, रेक्टेंगल, ट्रायंगल या फिर स्क्वायर शेप में आप इसे काट के तैयार कर सकते हैं।
तो देखिए मैंने इसे इस तरह से काट के तैयार किया है। तो अब तो अब इसे हम थोड़ा सा और टेस्टी बनाएंगे। इसके लिए हम इसे सेलो फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। फ्राई करने से नाश्ता हमारा बाहर से बहुत ही कुरकुरे हो जाएंगे, जिससे ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो हमने पैन पहले से ही बैठा के रखा है। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए,
हमने जो बेसन का घोल बनाया था उसमें हम एक एक पीस को डिप करेंगे और उसे हम ऑयल में डालते जाएंगे। और ऐसे ही हम सारे पीसेस को बढ़िया से अलट पलट करते हुए फ्राई कर लेंगे। ये नाश्ता एक बार बना के देखिएगा, आपको इतना टेस्टी लगेगा कि आप बार-बार इसे बनाना पसंद करोगे। मीडियम आंच पे हमें इसे फ्राई करनी है और सभी तरफ से अलट पलट करते हुए हमें इसे अच्छे से पका लेना है। तो ये देखिए नाश्ता जो है हमारा अभी बनके बिल्कुल तैयार है।
तो इसे अभी चलिए निकाल लेते हैं। और तो इसी तरह से ही सारे नाश्ते को हम तल के तैयार कर लेंगे। आज की रेसिपी कैसा लगा ये आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर ज़रा भी अच्छा लगा हो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ये देखिए हमारा बढ़िया सा नाश्ता जो कि देखने में भी सुंदर है और खाने में भी टेस्टी है। तो आपको ज़रूर से पसंद आए होंगे। जब कभी भी आपको भूख लगे इस नाश्ते को ज़रूर बना के खाइए। तो इसी के साथ ही विदा लेते हैं। Good bye and take care.